हेलो my dear students, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं कि लूपिंग क्या होता है। तो लूपिंग एक वर्ड है जो कि Programming लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो हमें समझना होगा कि लूपिंग क्या है। तो जब भी हम Programming करते हैं तो हमें कभी-कभी ऐसे काम करने पड़ते हैं जहाँ पर हमें लूपिंग की ज़रूरत होगी, यानी कि हमें समझना पड़ेगा कि लूप क्या होता है, तभी हम उसका इस्तेमाल बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो कभी आप Programming करते समय आपके सामने कुछ ऐसा काम आता है या आपको कुछ ऐसा करना है जिसमें आप किसी भी स्टेटमेंट्स को रिपीट करना चाहते हो, तो वहाँ पर आप लूपिंग का इस्तेमाल करते हो। जैसे कि आपसे बोला जाता है कि Python के प्रोग्राम में आपको एक हेलो प्रिंट करना है, तो आप उसके लिए बिल्कुल बेसिक सा एक प्रिंट फंक्शन इस्तेमाल करोगे, यानी कि प्रिंट और उसके ब्रैकेट में आप वो मैसेज लिख दोगे जो आपकी ज़रूरत है, यानी कि जो प्रिंट आप करवाना चाहते हो, जैसे कि हमने किया हेलो। तो इस तरीके से लिखने से आपका जो हेलो है वो प्रिंट हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि हम इस हेलो को टेन टाइम्स प्रिंट करें तो हमें क्या करना पड़ेगा। अगर हमें लूपिंग के बारे में कुछ भी नहीं पता तो हम बेसिक सा प्रिंट फंक्शन को दोबारा से इस्तेमाल करेंगे और डबल कोट्स में एक और बार हेलो लिख देंगे। अगर हमें ऐसा दस बार करना है तो हमें इस प्रिंट को कई बार लिखना पड़ेगा और हम इसको जब रन करेंगे तो हमें उतनी बार हेलो मिलेगा जितनी बार हमने प्रिंट लिखा है। जैसे कि हमने यहाँ पर भी फोर टाइम प्रिंट लिखा और इसमें हेलो लिख दिया। अगर हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो ये फोर टाइम्स हमें हेलो मिल जाएगा, यानी कि जो हमें चाहिए था वो हमारा हो जाएगा। हमें टेन टाइम्स हेलो मिल जाएगा अगर हम टेन टाइम्स प्रिंट को लिख दें और उसको रन कर दें। जैसा कि हम यहाँ पर इसको चलाते हैं और इसको अभी इसको हम लोग रन करेंगे तो एफ फाइव प्रेस करेंगे, ये सेव करने के लिए बोलेगा, तो हम यहाँ पे इसका फाइल नेम दे देंगे। यहाँ पर आप लिख देंगे हम लूपिंग, तो इस जगह पे फाइल के नेम में लिखेंगे लूपिंग। एक फाइल सेव कर देते हैं। तो अभी हमने इसको रन किया तो यहाँ पर फोर टाइम हेलो आ गया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमने फोर टाइम हेलो प्रिंट के अंदर लिखा था। अगर हम और बार प्रिंट में हेलो लिखते तो उतनी बार हेलो प्रिंट हो जाता जितनी बार हमने लिखा है, लेकिन इससे कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि आपका क्वेश्चन होता है कि सर अगर मुझे हंड्रेड टाइम हेलो प्रिंट करना है तो हम क्या करें। तो बिल्कुल बेसिक सा तो ये है कि आप हंड्रेड टाइम प्रिंट लगा दो और आपका काम हो जाएगा, आपका हंड्रेड टाइम हेलो प्रिंट हो जाएगा। सर वन थाउजेंड टाइम्स करना है तो, तो आप वन थाउजेंड टाइम्स प्रिंट लिख दो और उसके अंदर हेलो लिख दो, आपका वन थाउजेंड टाइम्स प्रिंट हेलो हो जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये आएगी कि प्रोग्राम में कॉम्प्लेक्सिटी बहुत बढ़ जाएगी, प्रोग्राम बहुत लेंथी हो जाएगा।
तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो अभी आपको प्रॉब्लम जनरेट जो हमने करी है वो समझ में आ गई होगी कि अगर हमें कुछ ऐसा करना है जिसमें किसी एक जैसे स्टेटमेंट को या एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स को बार-बार रिपीटेडली एग्जीक्यूट करवाना है, यानी कि यहाँ पर ये सारे प्रिंट बिल्कुल सेम हैं, इसमें कोई अंतर नहीं है, बस हमें मल्टीपल टाइम्स लिखने पड़ रहे हैं क्योंकि प्रोग्राम का जो एग्जीक्यूशन होता है वो टॉप से बॉटम की तरफ होता है और हम जिस सीक्वेंस में स्टेटमेंट लिखते हैं वो उसी सीक्वेंस में एग्जीक्यूट होते हैं। मतलब ये प्रिंट हेलो लिखा है तो हेलो प्रिंट हो जाएगा, उसके बाद कंट्रोल नीचे गिरेगा दूसरे प्रिंट के पास और दूसरे प्रिंट को प्रिंट करेगा, फिर तीसरे प्रिंट के पास, फिर चौथे प्रिंट के बाद, उसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा। पर हम चाहते हैं कि अगर ऐसा हो जाए कि ये सारे प्रिंट जो कि एक जैसे हैं, अगर ऐसा हो जाए कि कोई एक ही प्रिंट बार-बार अगर चले तो हमें ये बहुत सारे प्रिंट में हेलो नहीं लिखना पड़ेगा। तो अगर आप ऐसा कुछ करना चाहते हो कि एक ही प्रिंट हमारी मर्ज़ी के मुताबिक उतनी बार एग्जीक्यूट हो जाए जितनी बार हम चाहते हैं, तो ऐसा करने के लिए आपको Programming लैंग्वेज का एक Concept है जिसको बोलते हैं लूपिंग, आपको इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा, जिसकी हेल्प से आप किसी एक सिंगल स्टेटमेंट्स को या एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स को रिपीटेडली एग्जीक्यूट करवा सकते हो। यानी कि लूपिंग बहुत छोटा सा काम करता है और वो काम है रिपीटिशन ऑफ द स्टेटमेंट या फिर रिपीटेडली स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करवाना। तो बस ये छोटा सा काम इसके लिए एक बहुत बड़ा काम हो जाता है जो हमारी बहुत बड़ी कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस कर देता है। अगर हमारे पास लूपिंग ना हो और हमें हज़ार बार हेलो प्रिंट करना है तो हमें हंड्रेड टाइम्स या थाउजेंड टाइम्स प्रिंट लिखना पड़ता, जिससे हमारा प्रोग्राम बहुत ही लेंथी हो जाता। हमने काम तो बहुत छोटा किया है लेकिन हमारा प्रोग्राम वन थाउजेंड लाइन्स का हो जाता। तो ये एक समस्या थी और इसका जो सॉल्यूशन है वो लूपिंग के पास है, यानी कि हम लूपिंग का यूज़ करके स्टेटमेंट्स को रिपीटेडली एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। तो लूपिंग का जो काम है मेन वो क्या है, रिपीटिशन ऑफ द स्टेटमेंट. तो रिपीटिशन ऑफ द स्टेटमेंट ये हमारे लूपिंग का काम है। बस ये इतना सा काम करता है, लेकिन ये इसका इतना सा काम बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि लूपिंग की इंपॉर्टेंस क्या है, यानी कि लूप का काम है जितने स्टेटमेंट्स को आप रिपीटेडली एग्जीक्यूट करवाना चाहते हो उसके लिए आप लूपिंग का इस्तेमाल करते हो। किसी भी Programming लैंग्वेज में आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लूप्स मिलते हैं जिसका यूज़ करके आप इस काम को कर सकते हो। नॉर्मली लैंग्वेजेस में फॉर, वाइल और डू वाइल तीन लूप होते हैं। Python के चलते दो लूप हैं, एक है For Loop जिसका हम यूज़ कर सकते हैं, और एक दूसरा है While Loop. इन दोनों का इस्तेमाल करके हम स्टेटमेंट्स को रिपीट करवा सकते हैं। इन दोनों का अलग-अलग पर्पस है। बेसिकली तो हम सारे काम फॉर और वाइल दोनों से कर सकते हैं, लेकिन उनमें कुछ डिफरेंसेस भी हैं जो हम आगे चल के सीखेंगे। तो ये दोनों लूप हैं फॉर और वाइल, दोनों का यूज़ करके आप स्टेटमेंट्स को रिपीटेशन मोड में एग्जीक्यूट करवा सकते हो। अब हम समझ लेते हैं कि इन दोनों लूपों में या लूपिंग में क्या होता है जिसकी वजह से वो स्टेटमेंट्स को रिपीटेडली एग्जीक्यूट करवाते हैं। तो लूप हो चाहे फॉर या वाइल, दोनों ही ये कहते हैं कि हमारे अंदर जितने स्टेटमेंट्स को आप डाल दोगे, हम उतने स्टेटमेंट्स को तब तक घुमाने वाले हैं, तब तक चलाने वाले हैं जब तक कि आपका काम नहीं हो जाता। यानी कि आप जितने बार स्टेटमेंट्स को रिपीटेशन देना चाहते हो, आप उतने बार लूप को चला करके स्टेटमेंट्स को रिपीटेडली एग्जीक्यूट करवा सकते हो। तो <clears throat> लूप चलता है और चल के स्टेटमेंट्स को बार-बार एग्जीक्यूट कराता है। अच्छा, लूप चलता है तो उसको क्या-क्या ज़रूरत होती है? तो किसी भी लूप को चलने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है, और वो तीन चीज़ें हैं स्टार्टिंग पॉइंट, एंडिंग पॉइंट और अपडेशन। जैसे कि आप चलते हो तो आपको चलने के लिए भी तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। जब आप पैदल चलते हो तो आपका जो माइंड है वो पूछता है, आपको पता होना चाहिए कि आपको कहाँ तक जाना है, आपको कहाँ से चलना है ये भी आपको पता होना चाहिए, और ये आपको पहले से ही पता होता है क्योंकि आप जहाँ पे हो वहीं से आपको चलना होता है। तो जब आप चलना स्टार्ट करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि आपका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, जो कि आपको पहले से पता होता है। दूसरा, आपको पता होना चाहिए कि आपको जाना कहाँ तक है, यानी कि आपका एंडिंग पॉइंट क्या है। और इसके साथ-साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि अपडेशन करना है, यानी कि आगे बढ़ने के लिए आपको कदम आगे बढ़ाने पड़ेंगे, तभी आप आगे की तरफ चल पाओगे। तो तीन चीज़ें चाहिए, स्टार्टिंग पॉइंट, एंडिंग पॉइंट और अपडेशन। तो ऐसे ही किसी भी लूप को चलने के लिए भी इन तीनों चीज़ों की ज़रूरत होती है, स्टार्टिंग पॉइंट, एंडिंग पॉइंट और अपडेशन। और अपडेट होते होते हम उस पॉइंट पर पहुंच जाते हैं जो हमारा एंडिंग पॉइंट है और हमारा लूप वहाँ पे रुक जाता है। तो फॉर और वाइल दोनों ही लूप का यूज़ करके आप अपने स्टेटमेंट्स को रिपीटेडली एग्जीक्यूट करवा सकते हो, और ऐसी टेक्निक्स का यूज़ करके हम स्टेटमेंट्स को रिपीटेडली एग्जीक्यूट करा के अपने प्रोग्राम की कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस कर सकते हैं। तो अभी आप समझ चुके होंगे कि लूपिंग का क्या यूज़ होता है। तो लूपिंग स्टेटमेंट्स को रिपीटेडली एग्जीक्यूशन करवाती है स्टेटमेंट्स को, और इसमें फॉर और वाइल होते हैं Python के चलते। तो इससे होता क्या है, हमारे प्रोग्राम की कॉम्प्लेक्सिटी रिड्यूस होती है। अगर हम इसका यूज़ नहीं करेंगे तो हमारे प्रोग्राम में कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि For Loop और While Loop किस तरीके से ऑपरेट होते हैं, इनका सिंटेक्स क्या है, इन्हें यूज़ कैसे करते हैं और अपने काम को आसान कैसे बनाते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।